Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Decoding Sports. तो दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मैंने गूगल में सर्च किया है SGSU Gujarat। तो मेरे सामने आपको दिख रहा होगा swarnimgujratsportsuniversity का एक इंटरफेस खुला हुआ है, जो कि है आपका गांधीनगर गुजरात में। तो आज के वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इस कॉलेज का admission form जो आउट हो चुका है, आप उसके लिए कैसे अप्लाई करें और यहाँ पर कौन-कौन से कोर्सेज कराई जाती हैं। तो, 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 तो दोस्तों, इस आपको जो दिख रहा है वेबसाइट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप वेबसाइट पर क्लिक, मैं पहुंच जाऊंगा इस कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है S G S U dot Gujarat dot G O V dot in. दोस्तों, ये आपका स्टेट गवर्नमेंट का यूनि-, यूनिवर्सिटी है, swarnimgujratsportsuniversity। तो ये हमारे सामने आपको दिख रहा है खुलता हुआ इस कॉलेज का मेन वेबसाइट। तो ये रहा, हम आ चुके हैं कॉलेज की मेन वेबसाइट पर। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अप्लाई फॉर एडमिशन, यहाँ पर आपको दिख रहा है अप्लाई फॉर एडमिशन, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है। तो अप्लाई फॉर एडमिशन पर जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलता हुआ दिख रहा है, ठीक है। इसमें हमारा पूछा यूज़र नेम और पासवर्ड, और फिर हम करेंगे लॉगिन। पर दोस्तों, हमें तो कुछ यूज़र नेम और पासवर्ड पता ही नहीं है, तो हमें क्या करना है, पहले यहाँ पर रजिस्टर नाउ करना है, ठीक है। पहले हम करेंगे रजिस्टर, फिर उसमें हमको मिलेगा एक यूज़र नेम और पासवर्ड जो हम क्रिएट करेंगे और उसको लॉगिन करके हम एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर दिया हुआ है एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल, आप इस फॉर्म को कैसे भरेंगे उसमें डिटेल में बताया गया है, आप इसको रीड कर सकते हैं। पर दोस्तों, इसको रीड करने में एक प्रॉब्लम ये आएगी कि ये दिया हुआ है गुजराती लैंग्वेज में, तो आप उसका डायग्राम्स को देखकर समझिएगा और जितना हो पाएगा मैं इस वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा इसके लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम करते हैं पहले रजिस्टर नाउ पे क्लिक और करते हैं अपने आप को रजिस्टर। तो रजिस्टर करने के लिए हमसे पूछा है अपना पूरा नाम, एक करेक्ट मोबाइल नंबर जिसमें आपका एक ओटीपी आ सके तुरंत, एक प्रॉपर ईमेल आईडी, आपका एक यूज़र नेम जो आपको लॉगिन करते टाइम पूछेगा, तो आप कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम एक क्रिएट कर सकते हैं, और एक पासवर्ड। तो यूज़र नेम और जो पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे वो आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि जो फॉर्म अप्लाई करने टाइम मैंने बताया जैसा लॉगिन करते टाइम आपसे आपका यूज़र नेम और पासवर्ड ही पूछेगा, ठीक है। आप अपना यहाँ पे करेक्ट मोबाइल नंबर डालिएगा और एक करेक्ट प्रॉपर जीमेल आईडी और पासवर्ड को कंफर्म करिए और अपना फॉर्म को यहाँ पर रजिस्टर करिए, सबमिट पे क्लिक करिए। क्योंकि मैंने पहले सबमिट किया हुआ है तो मैं डायरेक्ट लॉगिन करूंगा, अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर यहाँ पर यूज़र नेम डालूंगा और पासवर्ड, और फिर करूंगा लॉगिन। तो चलिए करते हैं लॉगिन।
अब मैं क्लिक करता हूँ लॉगिन पे। तो जैसे ही मैंने लॉगिन पे क्लिक किया, यहाँ पर दिख रहा है हमारे हमसे पूछा ओटीपी, तो ओटीपी जो है वो जाएगा हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो हमने डाला था। तो मैंने ओटीपी को एंटर कर दिया। अब मैं क्लिक करूँगा वेरीफाई पे। तो वेरीफाई पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो मेरे सामने यहाँ पर खुल गया इस यूनिवर्सिटी में कौन-कौन सी कोर्सेज कराई जाती हैं और आपको इसमें से एक को सिलेक्ट करना है जो आपको करना है यहाँ पर। उसके बारे में मैं आपको कुछ आइडिया दे देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले दिख रहा है आपको admission open for 2021-22 under graduate programme, UG programme. सबसे पहला जो कोर्स है वो है आपका bachelor of science in sports coaching. दोस्तों जो ये बीएससी है, बीएससी इन स्पोर्ट्स कोचिंग, इसके बाद आप एमपीएड नहीं कर सकते हैं, ठीक है, आपको मैं बता दे रहा हूँ जनरली। फिर दूसरे नंबर पर पूछा है ये आपका बीपीएड। बीपीएड करने के लिए आप ये जो टू इयर्स का बीपीएड है आपको ग्रेजुएशन अनिवार्य है, आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री होना चाहिए तभी आप बीपीएड कर सकते हैं दो वर्षों का। और तीसरे नंबर पे आपका बीपीएस, ये आफ्टर तीन साल का कोर्स है जो आप बारहवीं के बाद कर सकते हैं। और जो बीएससी है ये भी आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हैं। इन दोनों के बाद आप एमपीएड नहीं कर सकते हैं। बीएससी के बाद आप एमपीएड कर सकते हैं लेकिन वो दूसरा कोर्स होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, स्पोर्ट्स कोचिंग है, बीएससी इन स्पोर्ट्स कोचिंग, इसके बाद आप एमपीएड नहीं कर सकते हैं। और भी बहुत सारी कोर्सेस हैं यहाँ पर, आपको दिख रहा होगा master of physical education, MPEd, MPES और एमपीएड इंटीग्रेटेड। दोस्तों जो यहाँ जो यहाँ पर दिख रहा है आपको एमपीएड इंटीग्रेटेड, ये होता है तीन वर्षों का, जो आप बीपीएस जो यहाँ पर आपको कराई जा रही थी और बीएससी, उसके बाद आप ये वाला एमपीएड कर सकते हैं जो ये कराता है तीन साल का, ठीक है, इंटीग्रेटेड कोर्स। आप अग-, अ-, अगर आपको सर्टिफिकेट कोर्स करना है न्यूट्रिशन में तो उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर कई सारी पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्सेज भी हैं, आप अगर आपको इसके इच्छुक हैं तो आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको जो भी कोर्स करना है आप उस पर सिलेक्ट करिएगा और आगे प्रोसीड करिएगा। मान लीजिए मुझे करना है bachelor of science in sports coaching, तो मैंने उस पर टिक किया और यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो मेरे सामने आ गया स्पेशलाइजेशन, कौन सा गेम मेरा है जिसमें जिसे मुझे अपना डिग्री के टाइम स्पेशलाइजेशन करना है। तो मेरे सामने ऑप्शन है athletics, badminton, basketball, football, hockey, judo, kabaddi, shooting sports, swimming और वॉलीबॉल। बीएससी में आपकी ये यही यही गेम है जिससे आप स्पेशलाइजेशन अपना कर सकते हैं। जो भी आपका गेम हो उसको आप सिलेक्ट करिएगा। मान लीजिए मेरा गेम है एथलेटिक्स। तो मैं एथलेटिक्स पे सिलेक्ट करूँगा और मैं नेक्स्ट पे दबाकर आगे प्रोसीड करूँगा। फिर हमसे पूछा है आपने ट्वेल्थ कौन से स्ट्रीम से किया है, साइंस वाले को प्रेफरेंस दिया जाता है बीएससी के लिए, ठीक है। या फिर आपने अदर से किया है तो आप अदर पे टिक करिए और यहाँ पर कौन सा स्ट्रीम है उस स्ट्रीम का नाम लिख दीजिए और नेक्स्ट पे क्लिक करके प्रोसीड करिए। तो मैंने नेक्स्ट पे क्लिक करके प्रोसीड किया तो यहाँ पर पूछ रहा है you have not selected any college yet, तो यहाँ पर सिलेक्ट कॉलेज करिए। तो हमारे सामने सिर्फ एक ही ऑप्शन आएगा बीएससी वाले स्टूडेंट्स के लिए, वो है department of advance training and coaching. तो इस पर सिलेक्ट करिए। तो जैसे ही हमने सिलेक्ट करेगा आ गया हमारा नाम, इसको हम डाल देंगे, एडिट कर देंगे। दोस्तों फिर आपको यहाँ पे डिटेल्स फिल करनी है। आपने टेंथ की मार्कशीट के हिसाब से surname, name, father's name, mother's name, gender, marital status, ठीक है। फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाइए, नेशनलिटी, कैटेगरी, कास्ट, यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ अपलोड करना है, अपडेट कर दीजिएगा, अपलोड योर फोटो, अपना क्वालिफिकेशन, ठीक है, अपना height, weight, occupation, father's occupation, annual family income, और यहाँ पर डब्बे में क्लिक करके is currently working और नॉट, आप नेक्स्ट पे क्लिक करिएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए पूछेगा। अगर आप बारहवीं अभी आपका रिजल्ट नहीं आया है तब भी आप इस यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं if you are in appearing, जैसा कि सीबीएसई स्टूडेंट्स के साथ हुआ है, सीबीएसई बोर्ड स्टूडेंट्स वालों के साथ। तो आपको इसके बाद पूछेगा कुछ बेसिक डॉक बेसिक चीज़ पूछेगा, वो आप फिल कर लेंगे पढ़ के, या फिर आप इंस्ट्रक्शन मैनुअल को एक बार देख लीजिएगा डाउनलोड करके, उससे भी आपको एक आइडिया मिल जाएगा। तो दोस्तों जो मुद्दे की बात है, आपका फॉर्म तभी सबमिट होगा जब आप एक बैंक से डिमांड ड्राफ्ट बनवा लेंगे टू फिफ्टी रुपीज़ का, ठीक है। आपको इस फॉर्म को सबमिट करने से पहले अपने बैंक जाकर, अपने आसपास वाले बैंक में जाकर एक डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा, जो आपको इंस्ट्रक्शन मैनुअल में दिया होगा किस नाम से बनवाना है, उस आपको एक डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है टू फिफ्टी रुपीज़ का, swarnimgujratsportsuniversity के नाम से। रीज़न क्या रहेगा, applying for admission, two fifty rupees का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है। फिर आपका वो बैंक से बन जाएगा। तो फिर आपको फॉर्म में जब सबमिट करने से पहले इसी में आगे पूछेगा आपका डिमांड ड्राफ्ट नंबर, आपको डिमांड ड्राफ्ट का नंबर डालना पड़ेगा, डेट डालना पड़ेगा और बैंक कौन से बैंक से बनवाया आपने उस बैंक का और नाम और ब्रांच कहाँ से बनवाया, ठीक है। जैसे ही आप ये सब डाल देंगे डिमांड ड्राफ्ट का डिटेल्स, और आपका फॉर्म फिर हो जाएगा सक्सेसफुली सबमिट। आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो फिर आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। फिर यहाँ पर लिखेगा your form has been submitted successfully, ठीक है। जैसे ही आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट होगा तो आपका जो जीमेल आईडी है उस पर आपको आपका फॉर्म का चार से पाँच पन्नों का पीडीएफ उन लोग भेज देंगे कि your form has been submitted successfully, click here to download your form. आप उस पर क्लिक करके अपना फॉर्म को डाउनलोड करिएगा। फिर उस फॉर्म में जो चार से पाँच पन्नों का रहेगा उसमें आपका पूछेगा कुछ मेडिकल का कि I am physically fit, और आपका कुछ नाम वाम पूछेगा, आपको उसको फिल करके इस कॉलेज की एड्रेस पर आपको उसको कुरियर करना पड़ेगा, ठीक है। कहाँ पर वो एड्रेस कहाँ से मिलेगा, जो आपको फॉर्म आएगा जीमेल आईडी पर, उसमें आपका एड्रेस दिया रहेगा कि इस फॉर्म को आपको इस एड्रेस पर कुरियर करवाना है। तो दोस्तों जैसे ही आप उस फॉर्म को कुरियर करवा देंगे तो आपका फॉर्म का सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा फाइनल स्टेज, ठीक है। यही था फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। अब इसके बाद का प्रोसीजर क्या रहेगा, जो आपने मोबाइल नंबर डाला है, आपका फॉर्म अगर सक्सेसफुली सबमिट हुआ होगा तो वो आपको कॉल कर कर अपडेट कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों यही था swarnimgujratsportsuniversity का admission form के बारे में अपडेट। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। और दोस्तों जितने भी कॉलेज के admission forms आएंगे, अगर आपको उसके बारे में अपडेट्स जानना है तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसा कि हमने पिछली वर्ष आपको अपडेट्स दिया था, इस वर्ष भी देते रहेंगे, तो हमें सब्सक्राइब कर।